Hello friends, welcome to my channel Milan kitchen Masala में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लाए हैं बहुत अच्छी सी मीठी सी स्वीट सी रेसिपी। चलिए हम दिखाते हैं क्या बनाने वाली है, उसकी सारी सामग्री है। और मीठी सी करारीदार जलेबियाँ, jhatpat banne wali jalebiyan बनाने जा रहे हैं। और ये हमने देखिए एक बॉल ले लिया है और उसमें हम डेढ़ कप मैदा डाल देते हैं। और ये तीन चम्मच मकई का आटा है, इसे मिक्स कर देते हैं। और ये हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा और थोड़ा सा इसमें कलर लाने के लिए हल्दी हम डाल रहे हैं। आप फूड कलर ऐड कर सकते हैं, हम हल्दी डाल दे रहे हैं। और अब हम थोड़ा सा इसमें घी डालेंगे, ये शुद्ध घी है, एक चम्मच घी डाल देते हैं। और ये हमारा दही, दही हमारा एक कप है, इसे भी ऐड कर देते हैं। और एक स्पून के सहायता से इसे अच्छे से मिक्स करते हैं। स्पून से मिक्स करिए या मिक्सर से मिक्स करिए अच्छे से इसे। और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करना है। पानी हमने थोड़ा सा हल्का सा गर्म लिया हुआ है और इसको थोड़ा थोड़ा डाल के अच्छे से फेंट लेना है। लम्स नहीं रहना चाहिए, अच्छे से चलाते रहिए। थोड़ा पाँच मिनट तक अच्छे से इसको फेंट लेना है। देखिए कितना अच्छा सा, इतना ही पतला रखना है, ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं रखना है। ये देखिए इसी टाइप से होना चाहिए, कैसे गिर रहा है। बस अभी सीधे हम पाँच मिनट के लिए ढक के रख देते हैं साइड में। अब हम चलते हैं अपने गैस की तरफ। कढ़ाई हमारी गैस पे रख दिए हैं और अब हम इसमें डाल देते हैं चीनी। चीनी हमने एक बॉल लिया हुआ है और इसका डबल पानी हम दो बॉल लेके डालेंगे। अब जिससे नापी करते हैं उसी से लीजिएगा और इसे तेज़ आंच पे पकने देते हैं। हमें चाशनी इसकी तैयार करनी है और चाशनी बनने तक इसे अच्छे से पकने देते हैं और बीच-बीच में चलाते रहना है। देखिए अच्छे से उबल रहा है। आप चाहें तो इस समय आप थोड़ी सी इलायची डाल सकते हैं, हमने इलायची नहीं डाला है। बस ये थोड़ी देर में पक जाएगी। एक तार की चाशनी होने तक हमें इसे देखना है। देखिए ये पक गई है, इसे हम साइड में रख देते हैं। और अब हम चढ़ा देते हैं एक पैन, उस पर डाल देते हैं ऑयल। अब बनाएंगे जलेबियाँ। ऑयल हमारा इधर गर्म हो रहा है, तब तक हम चलिए अपना बैटर को देख लेते हैं।
देखिए बैटर हमारा बढ़िया से रेडी है, ऐसा ही चाहिए था। अब हम ले लेते हैं ग्लास और इस, और एक ये ले लेते हैं पाइपिंग बैग। इसको हम एक गिलास में ऐसे डाल देंगे और अपना बैटर इसमें भर लेंगे। तो जलेबियाँ बनाना बहुत आसान हो गया है। जलेबियाँ तो बहुत तरीके से बनती हैं, हमने ये अलग टाइप से जलेबी बताई है। अब देखिए इसे ऐसे करके पूरा समेट के ले लेना है बस, और एक कैंची से इसे थोड़ा सा कट कर देना है, जितना आपको मोटा पतला रखना है। चलिए हम कढ़ाई की तरफ चलते हैं। अब इसे हम थोड़ा सा ऐसे कट कर के हटा देते हैं कैंची से। इसके बाद फिर हम जलेबी बनाते हैं। ये देखिए ऐसे करके गोल गोल बस जलेबियाँ चिवाइए, जलेबियाँ बनकर रेडी। सच में jhatpat banne wali jalebi, जलेबी बहुत तरह से बनाई जाती हैं, लेकिन हमने ये आज एकदम अलग टाइप से बनाया है। इसे आप लोग ज़रूर बनाइएगा और बहुत टेस्टी भी बनती है। अब इसे ऐसे पकने देते हैं, आग पीछे करके अलट पलट के अच्छे से करारा होने तक इसे सेक लेना है। देखिए अब हम इन्हें पलट देते हैं। कितनी अच्छी से फूल करके रेडी हो गई हैं। देखिए इसमें समय भी नहीं लगा। ऐसे तो मैदे को लोग हलवाई लोग बनाते हैं, रात भर भिगोते हैं, लेकिन देखिए हमने पाँच मिनट के में ही सब कुछ रेडी कर लिया। देखिए बहुत अच्छे से ये पक गई हैं और इन्हें अब हम निकाल लेते हैं। ऐसे एक छन्नी में रख लेते हैं, सारा घी निकल जाएगा। बस तेल निकल जाने के बाद इससे हम जो चाशनी बनाए हैं उसमें डाल देते हैं। जब तक वो चाशनी में रस पिएगा तब तक हम दूसरा फिर बना लेते हैं। ये देखिए इससे आप कैसे भी डाल दीजिए टेढ़ा मेढ़ा, एकदम परफेक्ट शेप ले लेगा अपना। और देखिए कितनी सुंदर से फूल जा रही हैं, कुरकुरी सी और बढ़िया ताज़ी ताज़ी जलेबी बनाइए और खाइए, एंजॉय कीजिए मीठा। मेरे बच्चे बोलने लगे मम्मी बनाइए, मैंने कहा चलो आज मैं बना देती हूँ jhatpat banne wali jalebi. मैं सोची आपके साथ भी शेयर करती हूँ इसलिए।
देखिए ये भी हो गए हैं, इन्हें भी निकाल के मैं डाल देती हूँ। इसी तरह मैं सारा बना लेती हूँ। चलिए अब ये देखिए सारा मेरा बन गया है। अब मैं एक प्लेटिंग कर लेती हूँ, बॉल में रख लेती हूँ। सच में बहुत टेस्टी लगती हैं और झटपट बन जाती। आप ज़रूर इसे बनाइएगा। देखिए कितनी अच्छी करारी जलेबी बनकर तैयार। अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि इसमें आपको क्या अच्छा लगा।